हेलो फ्रेंड्स जैश्री किष्णा और मैं एंजली पटेल आपके साथ इंफिनिटी सॉल्यूशन अड़ा में और आज मैं लाइब हूँ इंग्लिश का लेसन ग्यारा और बारा कैसे उतको सीठना है और कैसे टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है तो चलिए मैं आपको जली जली लेसन नमबर 11 और 12 बताती हूँ ठीक है तो यह थोड़ा बड़ा लेसन है तो मैं आपको बता देती हूँ यह इसमें जो माक आ रहा है थो थोड़ा लेसन वैसा ही है इसलिए आप देखते हैं प्रेंड्स तो लेसन आइडल फिर उसके रहे है ग्रास फ्रेश बीस इशू नेक्स इसकी नेक्स लाइन में आप फ्रेंड्स इसकी दूसरी लाइन है जो है लार्ज प्रेंड्स यह जो पहले के आपने सब्द लेसन के सीखें है उसी का यह उसी का यह है आगे का प्रेंड्स इसकी थर्ड लाइन है फ्रेंड्स इसकी थर्ड लाइन है क्वार्ट इसमें जो अपने पहले टाइपिंग के जो लेसन्स किये थे वही सब्द पूरे इसमें दिखाए गए प्रत्यक लाइन को तीन बार टाइप करें तीन बार मतलब जैसे एग्री वाली यह लाइन है साथ जिसको रिवीजन करेंगे तो ऐसे तीन बार इसको टाइप करेंगे एक लाइन को तब जा करके यह आपको अच्छे से बनेगा देखिए यह मैंने दो लाइन टाइप कर दी ऐसे प्रत्यक लाइन को आपको तीन बार टाइप करना है तीनों लाइन को मतलब आप पूरा पूरा पेज भी भर के सीख सकते हैं अलग-अलग लाइन को और चाहें तो आप वैसे भी कर सकते हैं लेसन टू लेसन भी कर सकते हैं ठीक है और दीड की वोल्ट देखिए इसमें टाइपिंग के बारे में बिताता जा रहा है तो अच्छा ही है कि अपना को थोड़ा सा आइपिंग के बारे में बदाश जाल जाएगा यह कॉमा भी आप देखते जाएं इसको लगाएं चुकि यह चीजों का भी होता है डाउन के लिए आप कैप्स लॉक दबाएंगे जब दो तीन वर्ड कैपिटल होते तो आप कैप्स लॉक का यूज़ करें नहीं तो एकाद बढ़ रहे तो आप सिप्ट का ही कोप्योब करें सिर्फ उसके बाद यह आप फिर से इसको रिपीट कर सकते हैं तो लाइन और एक बार और इसको आप कॉपी कर सकते हैं कैपिटल लेटर के लिए आप शिप्ट का परियोग करें यह मैंने यह आपका फर्स और सेकेंड लेसन यह दोनों हैं मतलब आपका 11 और 12 इसको आप अच्छे चे करें घर में और जल्दी से टाइपिंग सीखें और मैं इसके बाद आपको एक वीडियो और बनाऊंगी जिसमें सब लोग पूच रहें कि स्पीड कैसे इंक्रीज की जाए मैं वह बताऊंगी तब तक के लिए जाए श्री किष्णा